गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं हूं Amit Tiwari और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel focus on physics. बच्चों, आज हम class 12th के लिए chapter 03 से रिलेटेड MCQ का पार्ट 1 हिंदी मीडियम में लेकर आए हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास को। क्वेश्चन नंबर 1 है कि प्रति एकांक समय में प्रवाहित विद्युत आवेश को कहते हैं। हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए विद्युत धारा, ऑप्शन बी विद्युत द्विध्रुव, ऑप्शन सी विद्युत क्षेत्र और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सोचिए बच्चों, कौन सा ऑप्शन सही होगा। प्रति एकांक समय में प्रवाहित विद्युत आवेश को विद्युत धारा कहा जाता है। आई I mean mean, हमारे ऑप्शन ए सही होंगे, विद्युत धारा। विद्युत धारा I बराबर होता है Q by T, यानी कि आवेश बटा समय। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। एक एम्पियर बराबर होता है, हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए 1 कूलम्ब प्रति 1 second, option B 1 coulomb into 1 second, option C 1 second by 1 coulomb और option D 1 second into 1 coulomb. बताना है आपको कि एक एम्पियर कितने के बराबर होता है। तो हमारे ऑप्शन ए सही होंगे, 1 coulomb by 1 second, I is equal to Q by T होता है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3, इलेक्ट्रॉनों का तापीय वेग आई मीन थर्मल वेलोसिटी लगभग बराबर होता है। हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए 10 का पावर 4 मीटर प्रति सेकंड, ऑप्शन बी 10 का पावर 5 मीटर प्रति सेकंड, ऑप्शन सी 10 का पावर 6 मीटर प्रति सेकंड और ऑप्शन डी 10 का पावर 7 मीटर प्रति सेकंड। हमारे ऑप्शन बी सही होंगे, 10 का पावर 5 मीटर प्रति सेकंड। इलेक्ट्रॉन का तापीय वेग 10 का पावर 5 मीटर प्रति सेकंड के ऑर्डर में होता है। क्वेश्चन नंबर 4, इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह की दिशा होती है। हमारे ऑप्शंस हैं, option A positive to negative, धनात्मक से ऋणात्मक, ऑप्शन बी निगेटिव से पॉजिटिव, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। बच्चों, इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह की जो दिशा होती है वो निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ होती है या फिर विद्युत धारा के प्रवाह के अपोजिट डायरेक्शन में होता है।
इस तरह से ऑप्शन बी सही होगा, निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव देखा जाए, विभवांतर एवं विद्युत धारा के अनुपात को कहा जाता है। हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए विद्युत आवेश, ऑप्शन बी विद्युत विभव, ऑप्शन सी विद्युत प्रतिरोध और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। बच्चों, विभवांतर भी तथा विद्युत धारा आई के अनुपात को विद्युत प्रतिरोध कहा जाता है। R is equal to V by I होता है। तो हमारे ऑप्शन सी सही होंगे, विद्युत प्रतिरोध। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रतिरोध के एसआई मात्रक होते हैं। हमारे ऑप्शन हैं, option A ohm, option B volt per ampere, option C A तथा बी दोनों और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। बच्चों, प्रतिरोध R is equal to होता है V बटा I, मतलब वोल्ट प्रति एम्पियर, जो कि बराबर होता है ओम के। तो हमारे ऑप्शन सी सही होंगे, ए तथा बी दोनों। आप ओम लिखें या वोल्ट प्रति एम्पियर लिखें, दोनों सही माने जाएंगे, दोनों सही होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन, यदि चालक की लंबाई दोगुनी कर दी जाए तो नया प्रतिरोध होगा। हमारे ऑप्शंस हैं ए आधा, ऑप्शन बी दोगुना, ऑप्शन सी तिगुना और ऑप्शन डी चार गुना। बच्चों, अगर चालक की लंबाई को दोगुनी कर दी जाए तो जो नया प्रतिरोध होगा वो चार गुना हो जाए, हो जाएगा। अगर चालक की लंबाई को तीन गुनी कर दी जाए तो नया प्रतिरोध नौ गुना हो जाएगा। तो हमारे ऑप्शन कौन से होंगे? ऑप्शन डी सही होगा, चार गुना। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ बढ़ें।
क्वेश्चन नंबर एट है कि चालकत्व के मात्रक होते हैं। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए प्रति ohm, option B siemens, option C mho जिसको मो पढ़ा जाता है, और ऑप्शन डी ऊपर के सभी। बच्चों चालकत्व जो होते हैं वो प्रतिरोध का इनवर्स होता है, तो हमारे ऑप्शन ए, बी और सी तीनों सही होंगे। आई मीन ऑप्शन डी सही होगा, ऊपर के सभी। क्वेश्चन नंबर नाइन, विशिष्ट प्रतिरोध यानी प्रतिरोधकता के एसआई मात्रक होंगे। हमारे ऑप्शन हैं option A ohm, option B ohm metre, option C ohm metre square I mean ohm वर्ग मीटर, और ऑप्शन डी ओम प्रति मीटर। बच्चों प्रतिरोधकता निकालने के लिए फॉर्मूला यूज किया जाता है आर इंटू ए बटा एल। तो आर का ओम, एरिया का मीटर स्क्वायर, अब बटा मीटर जब करेंगे तो ऑप्शन बी आ जाएगा, ओम मीटर। क्वेश्चन नंबर टेन, सुचालक के प्रतिरोधकता निर्भर करते हैं। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए लंबाई पर, ऑप्शन बी काट क्षेत्रफल पर, I mean cross sectional area पर, ऑप्शन सी सुचालक की प्रकृति पर, और ऑप्शन डी ऊपर के सभी। तो बच्चों जो प्रतिरोधकता होता है वो पदार्थ की प्रकृति आई मीन सुचालक की प्रकृति पर निर्भर करता है। तो हमारा ऑप्शन सी सही हो गया, सुचालक की प्रकृति पर या फिर पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है कि किस टाइप का मटेरियल यूज हो रहा है। सो क्वेश्चन नंबर इलेवन, एक ऐसा उपकरण जो परिपथ में उपस्थित विद्युत धारा को दर्शाता है। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए गैल्वेनोमीटर जिसे धारा मापी कहा जाता है, ऑप्शन बी वोल्ट मीटर इससे वोल्टेज मापा जाता है, ऑप्शन सी स्पीडोमीटर चाल मापी, और ऑप्शन सी वाट मीटर। तो बच्चों इलेक्ट्रिक करंट मापने के लिए हम गैल्वेनोमीटर का यूज करते हैं। ये एक टाइप का एमीटर जैसा होता है। तो हमारे ऑप्शन ए सही होंगे, गैल्वेनोमीटर आई मीन धारा मापी। क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ बढ़ें कि पदार्थ के प्रतिरोध निर्भर होते हैं, रेसिस्टेंस डिपेंड होता है। हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए सुचालक की लंबाई पर, ऑप्शन बी सुचालक के काट के क्षेत्रफल पर, ऑप्शन सी तापमान पर और ऑप्शन डी ऊपर के सभी। सोचिए बच्चों कौन सा ऑप्शन सही होगा। पदार्थ के प्रतिरोध जो होते हैं वो किस चीज पर डिपेंड होते हैं? तो हमारे ऑप्शन डी सही होंगे, ऊपर के सभी। लंबाई पर भी डिपेंड होता है, क्रॉस सेक्शनल एरिया पर भी डिपेंड होता है, टेम्परेचर पर भी डिपेंड होता है। आई मीन ऑप्शन डी सही होगा, ऊपर के सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखें। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि अधिकतम धारा प्राप्त करने के लिए प्रतिरोधों को जोड़ा जाना चाहिए। हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए समानांतर क्रम में, ऑप्शन बी श्रेणी क्रम में, ऑप्शन सी मिश्रित क्रम में और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। बच्चों जब भी अधिकतम धारा प्राप्त करना हो तो प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है। आई मीन हमारे ऑप्शन ए सही होंगे, समानांतर क्रम में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जब प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो इनमें से कौन सारे प्रतिरोधों के लिए समान होते हैं? ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए विभव, ऑप्शन बी धारा, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सोचिए बच्चों कौन सा ऑप्शन सही होगा। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, विद्युत धारा। श्रेणी क्रम में जोड़ने पर विद्युत धारा समान होते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, आदर्श एमीटर का प्रतिरोध होता है। हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए शून्य, ऑप्शन बी बहुत कम, ऑप्शन सी बहुत ज्यादा और ऑप्शन डी अनंत। तो बच्चों आदर्श एमीटर का जो प्रतिरोध होता है वो अप्रोक्स शून्य होते हैं। ऑप्शन ए सही होगा। अगर सिर्फ एमीटर की बात की जाती तो ऑप्शन बी सही होता, बहुत कम, लेकिन आदर्श एमीटर के लिए शून्य होगा। तो रहने देते हैं आज के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए खुश रहिए, सुरक्षित रहिए और सबसे इंपॉर्टेंट पढ़ते रहिए। Thank you, thank you so much Babu.